घटना हुआ है, इनको कोई खबर नहीं था, अचानक आ गया है, एकदम आसपास का घर पूरा जला गया और उसके बाद इन लोगों का घर भी जलाने लगे। और ये खुद ही कैंसर का पेशेंट है, इनके दवाई ववाई वहाँ पे छोड़ दिया और साथ ही साथ इनका प्रिस्क्रिप्शन वगैरह सब कुछ वहाँ पे।
मदद करने से कभी हमारा जीवन घटता नहीं है, तो मदद करें। और जो लोग मदद कर रहे हैं परमेश्वर के नाम से, जिस तरह मणिपुर में हादसे हो रहे हैं, जिस तरह से जहाँ भी हेल्प की ज़रूरत लगेगी हम आगे आएंगे। एक प्रभु के नाम से हम लोग एक कम्युनिटी हैं और आज अगर हम मिल के एक रुपये से भी अगर हम दस रुपये या दसवांश या गिफ्ट जो भी आप देना चाहें आप दे सकते हो। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक और एक आपको मेंशन कर दिया है, आप अपने तरफ से जो योगदान दे सकते हो दें, क्योंकि परमेश्वर का वचन है कि देने से कभी कम नहीं होता। की God bless you all of you. सताव, मुश्किलें, परेशानी और नफ़रत और हिंसा, ये सबके पीछे एक ही चीज़ है, वो है शैतानी चालें। आज हम इस दुनिया में आए हैं परमेश्वर के नाम से। हम भी अनजान थे, हम भी नहीं जानते थे कि परमेश्वर हमसे क्या कहना चाहते हैं और किस तरह से आज हमें उन्होंने जीवन दिया है। परंतु ये सब बातें लोगों के लिए व्यर्थ है, क्योंकि जो लोग हमारे भाई बहन आज मणिपुर में सताव के साथ दुआएं कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं और अन्न धन जल हर एक चीज़ के लिए परेशान हो रहे हैं, हर एक चीज़ के लिए उन्हें दुख उठाना पड़ रहा है। हमारी बहनों के साथ क्या हो रहा है, क्योंकि ये सब होना है, ये bible में लिखा है, ये हमको भी पता है कि आने वाले टाइम में हमारे साथ भी होना है। पर आज हमें जागरूक होने का और हमारी आंखें खोलने का टाइम आ चुका है। हम सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, हम वचन में चलते हैं, वचन को मानते हैं, पर आज हमें शैतान को ललकारना पड़ेगा। और किस तरह से हम ललकार सकते हैं ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। हमें अपने जीवन में जो हमने बंधन बांध रखे हैं वो तोड़ने पड़ेंगे। हमें परमेश्वर ने समझ भी दी है, बल भी दिया है और बुद्धि भी दी है, पर न्याय करने का हक सिर्फ परमेश्वर को है। हमें सताव सहना है, ये परमेश्वर का वचन है कि तू चुप रह और मैं तेरे लिए रक्षा करूंगा, तेरी सहायता करूंगा, तेरी मदद करूंगा। पर परमेश्वर ने हमें ये कहा है कि हमें दूसरों की रक्षा करनी है।
हमें हमारे भाइयों को बचाना है, हमें जो मौत के द्वार पे खड़ा है उसे परमेश्वर के करीब लाना है। क्योंकि आज वो इस स्थिति में क्यों बने, सबसे बड़ा वाय वो है, क्योंकि वो स्थिति में क्यों आए, आज वो सताव क्यों हो पा रहा है, परमेश्वर की प्रार्थना उनके लिए काम क्यों नहीं कर पा रही, क्यों वो लोग आज बचाए नहीं जा रहे, क्यों बच नहीं पा रहे। क्योंकि जिस तरह से आटे के अंदर नमक घोल दिया जाता है, जिस तरह से एक खेत के अंदर जंगली पौधे उग जाते हैं और वो एक ऐसी फसल को पैदा कर देते हैं जो फसल पूरे खेत को ख़राब कर देती है। परमेश्वर के वचन के अनुसार हम उसके दास और दासी, उसके बच्चे कहलाते हैं। तो हमें अब आगे होके आना होगा। जिस तरह से आपने देखा है prophet bajinder ji को, आज कोई नॉर्मल बात नहीं है मेरे भाई बहनों। उनने पूरे पंजाब में और यहाँ तक कि पूरे वर्ल्ड में प्रभु का नाम ऊंचा किया है। नरूला जी ने आज देख सकते हो आप कितनी बड़ी church और हर एक चीज़ की व्यवस्था प्रभु के नाम से हमारे लिए, हमारे लिए की, क्योंकि हम सुरक्षित रहे और आज हमारे लिए पुकार भी लगाते हैं और हमें सलाह भी देते हैं और हमें, हमारे लिए दुआएं भी करते हैं। तो ये सब वो एक व्यक्ति कर सकता है जो प्रभु ने उन्हें चुना, और वो ताकत आपके अंदर भी है। जब हम एक होके सौ हो सकते हैं, हज़ार हो सकते हैं, लाख हो सकते हैं और अनगिनत हो सकते हैं, क्योंकि परमेश्वर ने हमें वो ताकत दी है। पर वो जान गए हैं उनकी ताकत को। प्रॉफिट जी, नरूला जी और जितने आज पास्टर हैं वो अपनी ताकत को जान गए, क्योंकि प्रभु ने उन्हें सेवा करने का अवसर दिया है, आपको भी दिया है। आप तन मन धन से सेवा करें, प्रभु आपको चार गुना देने वाला है। और उदाहरण खुद प्रॉफिट जी हैं, खुद नरूला जी हैं। आज आप देखो कि हिंदुस्तान में मसीहों को अंग्रेज़ों के साथ संबोधित किया जाता है, मसीहों को एक अलग ही जाति ठहराना चाहते हैं, वो इंसानियत को छोड़ उन्हें मारना काटना चाहते हैं। उन भाइयों के साथ जो हो रहा है वो इसीलिए हो रहा है क्योंकि उनके आगे कोई आना नहीं चाहता है। आज हमारी माँ बहनों के साथ बुरा हो तो हमें चुप नहीं बैठना है, हमें कानूनी तरह से और हमारे बल से जो हम कर सकते हैं, हमारी समझ से जो प्रभु ने हमें दी है उसका उपयोग करना पड़ेगा। तो आगे आएँ और हिम्मत रखें, क्योंकि ये दस्तक जो आज उस शहर में उस जगह पे हो रही है, कल हमारे घर पे भी होगी। तो तैयार हो जाएं और किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। परमेश्वर का वचन ही यही कहता है कि मनुष्य से ना डर। क्यों बोलता है प्रभु? आत्मविश्वास से भर जा। प्रभु वचन में क्यों कहता है कि तू सिर्फ मेरा भय खा, इंसान हमारा कुछ नहीं कर सकता। जब हम आगे आएंगे तो हमारे भाइयों की हिम्मत बढ़ेगी। आप सोशल मीडिया के द्वारा आए, आप चाहे तो अपने मसीह भाइयों के द्वारा आए, आप मदद करें, आप उन लोगों को उठाएं जो परमेश्वर को जानते नहीं हैं।
जानने वाले को तो प्रभु जानता है, परंतु जिनको नहीं मालूम कि प्रभु कैसा न्याय करता है उनको हमें लाना पड़ेगा प्रभु के जीवन में। तो हिम्मत जुटा लो और प्रभु के काम से भिड़ जाओ और प्रभु के नाम से सेवा करो, मदद करो, दान दो, दशवांश दो, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी उपलब्धि, अपनी मौजूदगी दो प्रभु के नाम से। मेरा मैसेज अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। आमीन।